आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे gulmohar इंग्लिश बुक के chapter the night the ghost got in की एक छोटी सी समरी को। और अगर आपने चैप्टर का एक्सप्लेनेशन नहीं देखा है तो उसकी वीडियो भी आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में हम इस छोटी सी समरी को पढ़ेंगे और इसका मतलब समझेंगे। लिखा है, the night the ghost got in is a funny story about a night in 1950 when the author family believe their house was haunted. कि ये कहानी एक बहुत ही फनी है जिसमें एक रात 1915 के समय की बात है कि जब ऑथर के परिवार को लगा कि उनके घर पर कुछ भूतिया गतिविधियाँ हो रही हैं। The author heard footsteps downstairs and thought it might be his father और ब्रदर। पहले तो ऑथर को ये लगा कि नीचे जो सीढ़ियों से कदमों की आवाज़ें आ रही हैं, जो कदमों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, वो शायद उसके भाई या उसके पिता की हो सकती है। When he check and found nothing he woke up his brother Herman. जब उसने वहाँ की जांच की और पाया कि यहाँ कुछ नहीं है, कोई नहीं है, तो उसने अपने भाई हरमन को जगा, जगा दिया। They listen together but got scared when the footsteps come closer. जब उन्होंने कदमों की आवाज़ों को और आग अपने पास आते हुए सुना तो वो बहुत ज़्यादा डर गए। They ran back to their rooms waking up their mother. वो दौड़कर अपने कमरों में गए अपनी और अपनी माँ के नज़दीक। She thought, she thought they was were burglars and throw a shoe through a neighbour window to help get help. उसे लगा कि शायद ये कोई चोर हो सकती हैं, तो इसलिए उसने अपना एक शू, एक जूता अपने पड़ोसी की खिड़की पर मारा, जिससे कि उनकी, उनके पड़ोसी की कुछ मदद मिल सके। The neighbour Mister Bodwell called the police. The police arrived quickly, breaking down the front door. They searched the entire house but no found no intruders or ghost. पड़ोसी ने मिस्टर बोडवेल को, सॉरी, पड़ोसी मिस्टर बोडवेल ने पुलिस को बुलाया। पुलिस आई, उन्होंने सामने का दरवाज़ा तोड़ा, पूरे घर की तलाशी की, ना तो उन्हें कोई चोर मिला ना ही कोई भूत। During the chaos, the grandfather who had been sleeping in the attic got scared and shot at police officer. इन सभी हल्ला मचे, जो हल्ला मच रहा था, इस दौरान ग्रैंडफादर अपनी एटिक में, एटिक जो है घर की ऊपर वाली जगह है, एक स्टोर रूम टाइप, तो वहाँ पर सो रहे थे। वो भी थोड़े डर गए और उन्होंने पुलिस को इस हाथापाई में एक पुलिस ऑफिसर को गोली मार दी, ये सोचकर कि शायद वो एक चोर है। Despite all the noise and confusion the police found nothing unusual. इस सभी शोर शराबे के बावजूद भी पुलिस को यहाँ से कुछ नहीं मिला, कुछ अजीब नहीं मिला। In the end the family was left confuse, the house was a mess and there never heard the ghostly footstep again. आखिर में परिवार बहुत ज़्यादा परेशानी में था, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज में था, क्योंकि घर में पूरी जगह तबाही मची हुई थी और यहाँ पर किसी गोस्ट के फिर से कदमों की चलने की आवाज़ें नहीं आई। The story humorously shows how a simple misunderstanding can lead to lot of chaos and funny situation. कहानी से यही सीख मिलती है कि एक छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग मिसअंडरस्टैंडिंग से कितना ज़्यादा हड़कंप मच सकता है और कितनी अजीब सिचुएशन या फिर कितनी अजीब हालातें आपके सामने बन सकती हैं। तो यहाँ पर ये छोटी समरी ख़त्म होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई समरी या फिर एक नई चैप्टर के साथ। Bye bye.